Hello guys, welcome back to my YouTube channel Salonfact. Guys आज हम जो बात करने वाले हैं वो टॉपिक है हमारा Blonde Hair पे Smoothening कैसे कर सकते हैं। सो गाइस काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव टॉपिक है। आप सभी को पता है कि काफ़ी लोग सोचते हैं कि Blonde Hair पे Smoothening नहीं हो पाती और काफ़ी लोग कर भी देते हैं और काफ़ी लोगों को कन्फ्यूज़न होता है कि किसी ने कर दी थी लेकिन हमने करी तो बाल बंद हो गया, बाल श्रिंक हो गया, बाल बालों में काफ़ी ज़्यादा रफनेस आ गई। बहुत सारे केसेस होते हैं जिसमें बाल रफ होते हैं, बन भी होते हैं पहले से, उस पर भी लोग Smoothening कर रहे हैं और रफ और बन वो पहले से ही ब्लोंडर मतलब ट्रीटेड हेयर होते हैं, कलर ट्रीटेड हेयर होते हैं, उन्हीं की वजह से होते हैं और तुरंत वो उस पर Smoothening कर देते हैं। तो गाइस आज मैं आपको जो Smoothening करना सिखा रहा हूँ वो ऐसा नहीं कि आपने सिर्फ वीडियो देख ली और देखा कि Blonde Hair है तो कर दो, Blonde Hair है तो बस कर दो, हमने वीडियो देखी थी कर दो। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि सारे हेयर पे Smoothening Blonde Hair पे हो जाएगी, इसलिए वीडियो ना प्रॉपर अच्छे से देखना, स्किप बिल्कुल भी मत करना क्योंकि कहीं भी स्किप करोगे तो काफ़ी ज़्यादा आप भी को ही प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि हर वीडियो में नहीं बोलता मैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव टॉपिक होता है। तो मैं नहीं चाहता कि आप थोड़ा आधा ज्ञान लेके कहीं प्रैक्टिकल करो तो कुछ आपका नुकसान हो जाए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस Blonde Hair, पहले बात तो हम देखेंगे Blonde Hair कौन से होते हैं। गाइस Blonde Hair जिस पे हम हेयर पे प्री लाइट यूज़ करते हैं। प्री लाइट मतलब ब्लॉन्डर, जस्ट लाइक आप बोलोगे वो ब्लीच, ब्लीच ही होती है एक तरीके की। जो ब्लीच होती है गाइस उससे क्या होता है, बालों को ना जो हमारी क्यूटिकल्स होती है वो डैमेज होती है, ठीक है गाइस। चलो गाइस मान लीजिए क्यूटिकल्स ना हमारी डे बाय डे मतलब रिपेयर भी होती रहती है, कोई करना आप कंडीशनर वगैरह कुछ अच्छा शैम्पू यूज़ कर रहे हो, सल्फेट पैराबेन यूज़ कर रहे हो, काफ़ी ज़्यादा अच्छा ब्रांड का यूज़ कर रहे हो तो ये रिपेयर होती है। बात आती है जब वो हमारे अंदर की हेयर की कॉर्टेक्स लेयर है। आप सभी को पता है कि हमारे हेयर में तीन लेयर्स होती है, क्यूटिकल, कॉर्टेक्स, मेडुला। जो मेन लेयर्स है हमारी जो कॉर्टेक्स है प्री लाइट पिगमेंट को ब्लास्ट करती है, कॉर्टेक्स लेयर को कमज़ोर करती है। जब कॉर्टेक्स लेयर कमज़ोर हो जाती है बालों की स्ट्रेंथ कम हो जाती है और वो पोरस हेयर हो जाता है, तो उसकी पोरोसिटी जो लेवल है काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाता है। पोरस हेयर का मतलब होता है उसकी क्यूटिकल्स हमें ऐसा लगता है कि वो खुली हुई है और रियल में उस, उनकी क्यूटिकल्स जो है वो खुली ही रहती है। वो क्यूटिकल्स खुली रहती है। इसका, इस हेयर को आप कैसे पहचानेंगे, देखिए मान लीजिए दो हेयर हैं, दोनों की क्यूटिकल्स खुली हुई है, दोनों की क्यूटिकल्स खुली हुई है। तो ये जब आपस में जुड़ेगा हेयर, जब ये हेयर आपस में जुड़ेगा तो फ्रीजनेस क्रिएट करेगा आपस में ना, फ्रीजी हो जाएगा। जब दोनों की क्यूटिकल्स आपस में जुड़ेगी तो हेयर हो जाएगा फ्रीजी। ठीक है गाइस, आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ, इसलिए मैं स्टार्टिंग से लेकर चल रहा हूँ, हेयर साइंस से स्टार्ट कर रहा हूँ। इस जैसे कि मैंने आपको बताया काफ़ी सेंसिटिव टॉपिक है। प्री लाइट जब हम करते हैं तो हेयर की क्यूटिकल्स खुली रहती है और मतलब एक्स वाई जेड आप मान लीजिए रफ हो जाता है हेयर और उसकी स्ट्रेंथ बिल्कुल कम हो जाती है। ऐसा नहीं कि आपने प्री लाइट करी, एक ही बार कलर करा तो आपकी क्लाइंट का बाल अच्छा है, आप बोलो कि भाई हमने तो वीडियो देखी थी वो कह रहे थे प्री लाइट करने से बाल रफ हो जाता है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, आप सेफ्टी के साथ काम काम नहीं करते। प्री लाइट के साथ आपको काफ़ी ज़्यादा प्लैक्स ट्रीटमेंट आते हैं वो यूज़ करते हो तो ऐसा कुछ नहीं कि बाल रफ हो जाएगा। तो यहाँ आपको समझ आ गया कि Blonde Hair कौन सा होता है जिसमें प्री लाइट हो रखा हो बाल। ठीक है गाइस, कलर ट्रीटेड हेयर होता है उस पर मतलब आप डायरेक्ट कलर भी कर रहे हो कलर ट्रीटेड हेयर होता है, चाहे आप डायरेक्ट ट्यूब से कर रहे हो। वो कलर ट्रीटेड हेयर का अगले टॉपिक पे हम बात करेंगे, आज Blonde Hair के ऊपर बात करेंगे। तो Blonde Hair आपको पता चल गया Blonde Hair कौन सा होता है। तो गाइस मैंने बता दिया Blonde Hair ना काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होता है। कभी भी आपके पास कोई हेयर आता है Blonde Hair का क्लाइंट आता है, उन्हें Smoothening चाहिए, तो उनके जो हेयर है, जो Blonde Hair होगा वो इतनी लेंथ पर होगा, मिड टू एंड्स, ठीक है, ये इतनी ही लेंथ पर होगा। ये सारी जो होगी न्यू ग्रोथ होगी, ये तो है नहीं कि कल Blonde Hair कराए आज Smoothening कराने आ गई क्लाइंट, ऐसा तो नहीं है ना। ये सारी आपकी न्यू ग्रोथ हो गई है ये, और ये सारे Blonde Hair है। अब ये नहीं कि आपने Blonde Hair देके बस Smoothening का पाउच उठाया लगा दिया, नहीं, आपको पहले क्लाइंट से कंसल्टेशन करनी है, आपने कलर कब कराया था, ठीक है, आपको देखना है कि वो जो कलर है उसकी जो प्री लाइटनिंग लेवल है कितने ऊपर तक लेकर गए हैं। ब्लॉन्ड है जैसे कि हमने बोला सेवन टू एट तो होगा ही होगा, ऐश कलर है उसकी बात अलग ही है, हम बात कर रहे हैं Blonde Hair की। Seven to eight level pre light तो उनकी बनता है, कितना लेवल उन्होंने लिफ्ट किया ही होगा। Then आपको उनके बालों की कंसल्टेशन में ये पूछना है कि वो शैम्पू और कंडीशनर कौन सा यूज़ करते हैं। शैम्पू कंडीशनर अगर वो नॉर्मली जो मार्केट में कंज्यूमर शैम्पूज होते हैं, क्लिनिक प्लस, चिक वगैरह एक्सेट्रा, तो उनका बाल आपको देखने को दिखे मिलेगा कि काफ़ी ज़्यादा ना रफ बाल हो रहा होगा।
ठीक है। और अगर वो कोई अच्छा प्रोफेशनल शैम्पू यूज़ करते हैं, सल्फेट फ्री या फिर पैराबेन फ्री वगैरह, तो उनका हेयर जो ब्लॉन्ड तो होगा लेकिन उनके ब्लॉन्ड में ना एक लिटिल बिट अभी भी साइन होगी, ठीक है। रफ होगा लेकिन फ्रिजनेस होगी, लेकिन वो इतनी ज़्यादा नहीं होगी। होम केयर के ऊपर भी डिपेंड करता है कि क्लाइंट का हेयर कैसा है, ये आप सभी को पता है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। तो गाइस आपको कंसल्टेशन करनी है, देन कंसल्टेशन के बाद आपको करना है अपना वर्क। अपना वर्क कैसा है, ये नहीं Smoothening का अभी ऊपर नहीं आ रहा, मैं धीरे धीरे आने वाला हूँ, ठीक है गाइस। वीडियो स्किप करोगे आपका ही नुकसान है। आपको जो फ्रंट का जो मतलब ऊपर का जो ये मैं आपको टॉपिक बता रहा हूँ ना, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है गाइस। आपको कंसल्टेशन में फिर आपको अपना काम करना है, आपको उस हेयर की पोरोसिटी लेवल देखना है। पोरोसिटी लेवल कैसे देखते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। क्लाइंट का बाल मैंने देखा कि भाई फ्रिजनेस है, क्यूटिकल्स खुली हुई है, बालों में रफनेस है, रफनेस है, इसे हम कंट्रोल कर लेंगे। अब बालों की बालों की स्ट्रेंथ कैसी है ये आपको चेक करना ही पड़ेगा। और बालों की स्ट्रेंथ हम हमेशा कैसे चेक करते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सो गाइस हम पे एक कटेड हेयर है तो मैं आपको बता देता हूँ बालों की स्ट्रेंथ कैसे चेक करी जाती है। मैंने और भी वीडियो में बताया हुआ है, बट क्या है गाइस हमारे साथ जो और भी व्यूअर्स जो है वो जुड़ चुके हैं, तो उनको भी नॉलेज देना मेरा कर्तव्य है। <laughs> सो गाइस ये देखिए, ये मान हमने सिर्फ सिंगल एक हेयर उठाना है। मैं वीडियो में थोड़ा सा ज़्यादा उठाऊंगा ताकि आपको वो हेयर दिखे। एक सिंगल बाल आपको क्लाइंट का उठाना है, ठीक है गाइस। सिंगल बाल जैसे आप उठाओगे उसको ना आप ना स्ट्रेच करोगे, ठीक है, स्ट्रेच करोगे। आपको सिंगल बाल मैं कोशिश करता हूँ दिखाने की, दिखता है तो आपको वाइट पेपर पे दिख जाए शायद। कोई स्ट्रेच करोगे ऐसे, देखो इलास्टिसिटी है बालों में, ये दिख रहा है आपको, देखो बालों में इलास्टिसिटी है, देखिए खेचा वापस जा रहा है, देखिए देखिए हेयर अपना आप ही वापस जा रहा है, देखिए ये देखिए ये देखिए, यानी कि इस बाल में इलास्टिसिटी है, ठीक है गाइस। अगर बाल आपने खेचा वो खींचते ही टूट गया तो बालों में स्ट्रेंथ बिल्कुल भी नहीं है। अगर बाल आपने खेचा, हेयर जो है आपने खेचा, जितना खेचा वो वापस उतना नहीं गया, तो बाल एवरेज है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं बताता हूँ कौन से हेयर पे करनी है कौन से हेयर पे नहीं करनी। बाल आपने पकड़ा, ठीक है गाइस, आपने हेयर पकड़ा, खींचा, टूट गया। आपको उस हेयर पे Smoothening नहीं करनी है गाइस। अगर वो आप करते हो वो अपना रिस्क के ऊपर है, आप कर सकते हो तो वो आपके ऊपर है। मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आपको उसी हेयर पे Smoothening करनी है जिसके बालों में इलास्टिसिटी हो, इलास्टिसिटी होगी, स्ट्रेंथ होगी। और अगर वो हल्का सा भी खींचकर थोड़ा सा जहाँ खींच भी जाता है फिर टूटता है, तब आप उस पर कर सकते हो। जो खींचते ही टूट रहा है उस पर बिल्कुल नहीं कर सकते। तो आप आते हैं गाइस मेन टॉपिक पे, करनी कैसे है बता दिया मैंने, किस पे करनी है किस पे नहीं करनी, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूँ करनी कैसे है। फर्स्ट, वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, शॉर्टकट में बताऊंगा। Smoothening सभी को आती है, कुछ ऐसे स्टेप है जो आपको फॉलो करने हैं, ठीक है गाइस। फर्स्ट आपको वॉश करना ही करना है, ठीक है। वॉश करने के बाद आपको वेट हेयर पर ही क्रीम लगानी है गाइस, ठीक है। आपको वेट हेयर पर ही क्रीम लगानी है, लेकिन आपको वेट हेयर कैसे रखने हैं मैं आपको बता देता हूँ। मैंने क्या बोला था आपको, इसकी ये इतनी न्यू ग्रोथ होगी होगी क्लाइंट के, जितनी न्यू ग्रोथ होगी उस पर आपको हल्का हल्का ड्राई करना है, नीचे की लेंथ को आपको वेट ही रहने देना है। इस हेयर पे ही आपको जस्ट ड्रायर करना है, वो भी आपको सेवेंटी टू एट्टी परसेंट ही ड्राई करना है, क्योंकि ऊपर का जो वर्क है हमें थोड़ा फास्ट करना होता है। तो आप अगर वेट पे ही लगाओगे तो ऊपर का स्लो हो जाएगा, और इस इस Smoothening में वैसे इतना टाइम लगता है, आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो आपको मैं इसलिए बोल रहा हूँ ऊपर के seventy to eighty percent hair सुखा लेना है। देन आपको Smoothening क्रीम कैसे एप्लीकेशन करनी है, मान लीजिए ये हमारी लेंथ है और इतने हेयर जो है हमारे ये सारे ब्लॉन्ड है, ऊपर सारी न्यू ग्रोथ है। तो आपको न्यू ग्रोथ पर सिर्फ इतने हेयर पर क्रीम लगानी है, इतने हेयर पे सिर्फ, नीचे हेयर पे क्रीम नहीं लगानी है। नीचे आपको क्या करना है, नीचे आपको प्री ट्रीटमेंट आता है, लॉरियल में आता है सो उसको, और काफ़ी ज़्यादा कंपनी है अब तो बूस्टर बनाने लगी है मैट्रिक्स, वो यूज़ कर सकते हो। प्री ट्रीटमेंट आता है, पहले आपको इन हेयर पे प्री ट्रीटमेंट का स्प्रे करना है, ठीक है गाइस। आपको प्री ट्रीटमेंट का स्प्रे करना है। देन आपको देन आपको ऊपर वाले हेयर पे जब Smoothening क्रीम लगाई है आपको चेक करना है, अगर ऊपर के हेयर का बॉन्ड हल्का सा भी ऐसे कर्व दूर दूर होता हुआ भी दिखता है, तब आपको नीचे वाले हेयर पे Smoothening क्रीम लानी है। आपको कैसे एकदम से Smoothening क्रीम नहीं लगानी है, आपको पहले ऊपर वाली Smoothening क्रीम को ही कॉम से खींचना है नीचे वाले हेयर पे, फिर उसमें ही फील करना है क्या बाल जंप ले रहा है। कॉम करते ही आपको फील हो जाता है बाल जंप ले रहा है या नहीं ले रहा। कॉम काफ़ी ज़्यादा हार्डली चलती है उस वाले हेयर पे, काफ़ी ज़्यादा जो कॉम है ना टाइट चलती है, तो हमें इससे पता चल जाता है बालों का जो पीएच है काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, बाल आपस में एक दूसरे में जकड़ रहे हैं, रफनेस बढ़ रही है और कॉम काफ़ी ज़्यादा टाइट चलती है। आपको चेक करना है, अगर कॉम आपकी ज़्यादा टाइट चलती है तो आपको क्या कर लेना है, कोई अच्छी कंपनी का मास्क ले लेना है। आपको क्रीम में मिक्स नहीं करना, आपको उस हेयर पे लगाना है अच्छे से, हेयर पे अच्छे से लगाना है। देन आपको क्रीम एप्लीकेशन करनी है, फिर देन कॉम करके देखना आपकी कॉम स्मूथ चलेगी। ठीक है गाइस, आपकी कॉम स्मूथ चलेगी। देन आपका ऊपर का बॉन्ड जब नीचे की एप्लीकेशन करोगे ऊपर का बॉन्ड आपका प्रॉपर तरीके से हो चुका होगा। और इस वाले हेयर पे तो समझ लो कि क्रीम सुंघाते ही बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, इसलिए इसके फाइन सेक्शन ना ले, नीचे के हेयर जो ऊपर के सेक्शन आपने फाइन फाइन सेक्शन में लिए होगे ना एप्लीकेशन के लिए, इसके सेक्शन आपको मोटे मोटे सेक्शन लेने हैं, पीछे से मुश्किल से चार या पाँच लेने हैं। क्रीम की क्वांटिटी भी आपको कम ही रखनी है स्टार्टिंग में, ज़्यादा क्रीम की क्वांटिटी नहीं रखनी है। ठीक है गाइस, नीचे जैसे आप लगाओगे आपका बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, पाँच से सात मिनट में उनका हो जाता है, तो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटाइज हेयर होते हैं और सात दस से बारह मिनट का टाइम लग जाता है कभी कभार। आपको मतलब विजुअली चेक करना है नीचे के हेयर का भी। ऊपर का बॉन्ड ब्रेक हो गया, अब नीचे का भी बॉन्ड हो गया ब्रेक। अब आपको क्या कर लेना है, आपको यहाँ आपको दो स्टेप मिलते हैं, यानी कि दो ऑप्शन आपको मिलते हैं रिंस के टाइम पे। रिंस के टाइम पे आपको एक तो खाली रिंस करना होता है, ठीक है, फिर आगे प्रोसेस करना होता है। दूसरा, अगर आपको लगता है कि हमसे जो क्रीम है थोड़ा ओवर प्रोसेस हो गया या फिर गड़बड़ हो गई है, कि हमें लगता है कि बाल ना कहीं कहीं श्रिंक ले रहा है, तो आपको रिंस के टाइम में कोई अच्छा कंपनी का मास्क यूज़ करना है। लोरियल हो गया, बेला हो गया और मैट्रिक्स वगैरह, शॉर्टस्कोप, इनमें जो मास्क आते हैं वो हेयर में यूज़ करना है। वैसे Smoothening में फर्स्ट क्रीम के बाद हम मास्क यूज़ नहीं करते, लेकिन हमें इस प्रोसेस में करना होगा क्योंकि बालों का जो पीएच है, पीएच है जो काफ़ी ज़्यादा Smoothening क्रीम ने बढ़ा दिया है, तो उसको बैलेंस करने के लिए हमें मास्क लगाना होगा और क्यूटिकल्स को बंद करना होगा, ताकि जो हम अगला नेक्स्ट प्रोसेस करें, अगर आपको उम्मीद लगती है कि ये बाल न्यूट्रलाइजर झेल लेगा तो आपको न्यूट्रलाइजर भी लगाओगे तो क्यूटिकल्स बंद हो रही होगी, तो न्यूट्रलाइजर भी हमारा अंदर जो उसके धीरे धीरे ही जाएगा, जो हम चाहते हैं कि न्यूट्रलाइजर की क्वांटिटी बालों के अंदर कम जाए, ठीक है, और कम, और इस हेयर को कम ही चाहिए न्यूट्रलाइजर, ठीक है। दो ऑप्शन मिलते हैं, मैंने आपको बता दिया, मास्क कब यूज़ करना है और रिंस कब करना है। अगर बालों में थोड़ी लगता है कि जान है तो आपको देन बस रिंस करना, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। अब हमारा रिंस भी हो गया। अब हमने क्या करना है, आपको हेयर को ड्रायर करना है, ठीक है। पहले तो टॉवल ड्राई कर लेना है, देन आपको हंड्रेड परसेंट ड्रायर कर लेना है और फिर आपको ब्लो ड्रायर कर लेना है। और ब्लो ड्रायर करने के बाद आपको सबसे मेन मैं आपको बताऊं, आयरनिंग है, प्रेसिंग आपको सेम टेम्परेचर पे बिल्कुल भी नहीं रखनी है। आपको क्या करना है, जो न्यू ग्रोथ वाले हेयर है इसकी जो प्रेसिंग है आपको टू थर्टी रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नीचे वाले हेयर पे आपको वन सेवेंटी उससे अब जाना है, टू टेन से ऊपर नहीं जाना है नीचे वाले हेयर पे। तो आप बोलोगे ऊपर वाली प्रेसिंग करेगी तो नीचे वाले के लिए अलग सेपरेट थोड़ी टेम्परेचर कम करेगा। तो आपको गाइस पहले टू थर्टी भी रखते हो तो आपको यहाँ पे अच्छे से कर लेना, नीचे से एक कोटिंग मारना है, रिपीट करते हैं ना, सिर्फ नीचे एक ही बार ही करनी है प्रेसिंग, ठीक है। अगर थोड़े बहुत रह जाते हो तो बाद में आपको मोटे मोटे सेक्शन लेके नीचे वाले हेयर पे दोबारा कर सकते हो। प्रेसिंग सबसे ज़्यादा मेन है, अगर सेम टेम्परेचर रखोगे बालों में हीट जनरेट होगी, बाल की सेंसिटाइज लेवल जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा, वो जो हमारा न्यूट्रलाइजर होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा हीट छोड़ता है बालों में, तो हीट की वजह से बाल जल जाता है। तो प्रेसिंग काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्रेसिंग करने के बाद आपको न्यूट्रलाइज़र लगाना है, ठीक है गाइस, आपको न्यूट्रलाइज़र लगाना है। टॉपिक थोड़ा काफ़ी लंबा हो गया है, लेकिन आपको काफ़ी मैंने बताया सेंसिटिव टॉपिक है, तो काफ़ी ज़्यादा मतलब इसका पीछे का पीछे की साइंस पूरी बताने के बाद आपको मैंने बताया कि किस तरीके से आप Smoothening कर सकते हैं। न्यूट्रलाइज़र लगाना और न्यूट्रलाइज़र की टाइमिंग पंद्रह मिनट होती है, लेकिन इधर आपको पंद्रह मिनट नहीं रखनी है। यहाँ पर आपको न्यूट्रलाइज़र भी किस तरीके से लगाना है मैं आपको बता दूंगा। पहले आपको न्यू ग्रोथ न्यू ग्रोथ पे न्यूट्रलाइज़र लगा लेना है, फिर सीधा छोड़ देना है। यहाँ के बाल एकदम सूखे छोड़ देने हैं। यहाँ के बालों को अगर सात मिनट हो जाते हैं, ठीक है, फिर ऊपर का न्यूट्रलाइज़र कॉम से उतार देना नीचे, ठीक है। और अगर कॉम से उतारने के बाद भी नीचे के बाल थोड़े से लगते हैं आपको सूखे सूखे, तो पहले आपको इन हेयर पे मास्क लगा लेना है, फिर देन आपको न्यूट्रलाइज़र लगाना है। और न्यूट्रलाइज़र की टोटल टाइमिंग आप रखोगे बारह मिनट, सेंसिटाइज हेयर है तो दस मिनट। इतना न्यूट्रलाइज़र काफ़ी ज़्यादा होता है क्योंकि बालों में बहुत ज़्यादा हीट होती है प्रेसिंग ड्रायर की वजह से और फर्स्ट क्रीम की वजह से, तो न्यूट्रलाइज़र में और ज़्यादा हीट होती है तो बाल जल जाता है। तो आपको न्यूट्रलाइज़र लगाना है, देन आपको रिंस करके अच्छा सा मास्क लगाना है, देन सीरम लगाना है, देन आपकी Smoothening प्रॉपर तरीके से हो हो जाएगी। और आपको अच्छे से फिर हंड्रेड परसेंट ड्रायर सुखा के आपको straight blow straight blow dryer कर लेना है। So guys I hope guys आपको अच्छे समझ आ रहा होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। अगर आपको Blonde Hair पे Smoothening करने में तब भी दिक्कत आती है तो आप एक श्योरिटी के लिए बॉन्ड के ओ स्मूथिंग के साथ प्लैक्स यूज़ कर सकते हो। लेकिन ये जो प्लैक्स यूज़ होते हैं, वेला प्लैक्स हो गया और लोरियल में आता है, स्मार्ट बॉन्ड हो गया और ओला प्लेक्स वगैरह हो गया, बॉन्ड अल्टीमेट हो गया। ये प्लेक्स Smoothening क्रीम में आप सोचोगे मैं मिक्स करके कर लूँगा या कर लूँगी, ऐसा नहीं होता। इसकी एक अलग थ्योरी है। अगर आपको सीखना है कि Smoothening के साथ प्लेक्स ट्रीटमेंट कैसे करते हैं तो ये भी हम मैं आपको बता दूंगा। इसमें क्या है, बॉन्ड जो है हमारा सिक्योर रहता है और बालों का जलना काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, उसकी संभावना बालों में स्ट्रेंथ अलग आती है और साइन भी लिटिल बिट आपको देखने को मिलती है। तो गाइस मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye.